नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे कार सर्व यूट्यूब चैनल पर। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आज की video का टॉपिक है हमारा hyundai creta। जब भी creta का जिक्र होता है तो सबसे पहले दिमाग में डीपर और creta का हॉर्न सुनाई देता है। जस्ट किडिंग गाइस, लेकिन आज के टाइम पर Creta second best selling SUV है इंडिया में, और हाल ही में इस गाड़ी का नया फेसलिफ्ट भी आया है जो लोगों को काफ़ी अट्रैक्ट भी कर रहा है और काफ़ी लोगों को अट्रैक्ट नहीं भी कर रहा है। तो दोनों बातें हैं, दोनों बातें लेके चलनी चाहिए। डीजल पेट्रोल creta की बात तो सभी करते हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ यूनिक बातें बताने वाले हैं creta के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Hyundai Motors ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि हम अपनी creta को EV वर्जन में लाने वाले हैं बहुत जल्द इंडिया में। और कंपनी ने अपनी स्टेटमेंट भी दी है कि हम जो है 2025 के मिड तक, यानी अप्रैल मई के बीच तक हम अपनी creta का EV वेरिएंट Launch करने की सोच रहे हैं। और Hyundai Motors का एम है कि हम इसी 2025 तक अपनी गाड़ियों को Launch करेंगे। और Hyundai Motors के मुताबिक, न्यूज़ के मुताबिक मैं बताना चाहता हूं कि Hyundai Motors 2025 में एक नहीं बल्कि चार चार एसयूवीज़ को Launch करेंगे, वो भी फुली electric में। अगर बात की जाए Hyundai electric की तो इस समय फ़िलहाल इनकी दो गाड़ियां आती हैं EV सेगमेंट में, पहली Hyundai Kona और Ioniq 5। और इन दोनों गाड़ियों की रेंज की बात करते हैं तो 50 से 24 लाख के बीच में इन दोनों की रेंज है। और Hyundai Motors के मुताबिक इंडिया लिमिटेड CEB के पास कंपनी के IPO document है और इसी के मुताबिक कंपनी अपने EV व्हीकल्स के प्राइस को कम रखने की पूरी कोशिश करेगी। P plus one की न्यूज़ के मुताबिक Hyundai Motors खुद की बैटरी, खुद के electric कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चर करने की कोशिश कर रही है, जो कि इन्हें काफ़ी हद तक सक्सेस मिल भी चुकी है। 2025 तक creta का EV वेरिएंट आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। creta EV की बनावट की बात करते हैं तो इसकी मोटर की बात करते हैं तो वो एंट्री लेवल कोना से ली गई है। इसका मतलब ये है कि सिंगल मोटर सेटअप द्वारा चलेगी ये। ये सेटअप आगे के पहियों को चलाएगा। और पावर की बात करी जाए तो 136 bhp और 255 Nm का टॉर्क मिलेगा। बैटरी की बात करी जाए तो 45 किलोवाट आवर की बैटरी आपको देखने को मिलेगी। बात की जाए इनके कॉम्पिटिटर्स की तो कॉम्पिटिटर्स में इनके रहेंगी नेक्सॉन और XUV four double O. उन दोनों गाड़ियों से अगर कंपेयर किया जाए तो ये गाड़ी थोड़ा कम पावर आपको देगी, थोड़ा सा आपको पावर का थोड़ा इशू लगेगा, लेकिन ऑल ओवर गाड़ी बहुत ही बेस्ट है। तो दोस्तों, आपको ये इंटरेस्टिंग न्यूज़ कैसी लगी और अगर आप creta EV आएगी तो आप क्या लोगे, तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।